तो फ़ी देखो, जो कोर्स की फ़ी रहती है ये दोनों अटेम्प्ट के लिए फ़ीस रहेगी, तो फीस बहुत मिनिमम होती है। आप कहीं पे भी चेक करो, इन सारों फीस की टाइम्स में कम होती है। लाइक हमारी फ़ीस ये फाइव थाउजेंड से भी नीचे है, दोनों अटेम्प्ट के लिए जो फ़ीस है वो फाइव थाउजेंड से भी नीचे फ़ीस है। हेलो दोस्तों, मैं हूं अक्षय। मैं आपके सामने एक कॉमन क्वेश्चन स्टूडेंट से रेज होता है, सर मैथ्स में कितना क्वेश्चन करना होता है, एग्जाम में मैथ्स में कितना क्वेश्चन करना होता है। ये जो कॉमन क्वेश्चन का आंसर मैं आज देने के लिए आया हूँ, और ये बात अच्छे से समझ लो, क्योंकि मैं जो बोल रहा हूँ वो मैं पेपर से बोल रहा हूँ। मेरे पास जो लास्ट ईयर के मेरे SPA दिल्ली के जो स्टूडेंट के रिजल्ट है उससे मैं बोल रहा हूँ, ठीक है ना। तो मैं जो आपको नंबर्स बताऊँगा ये विथ प्रूफ रहेंगे। आप अगर चाहे तो मुझसे रिक्वेस्ट करके वो रिजल्ट्स मैं आपको दे दूँगा व्हाट्सएप पे, ठीक है। तो देखो आपका टारगेट क्या है पहले ये देख, देखना होता है। आप अगर SPA टारगेट कर रहे हो, NIT target कर रहे हो कि दूसरा कोई कॉलेज टारगेट कर रहे हो, जेन, अगर जेन्युइनली बोला जाए, जेन्युइनली बोला जाए तो eight to ten question maths के, मैथ एट टू टेन क्वेश्चन मेरे ख्याल से मोर देन इनफ होते हैं। आपका डिज़ायर कोई भी कॉलेज हो आप उसको मिला सकते हो, provided that, provided that drawing 95 percentile and aptitude 95 percentile, अगर ये आप कर सकते हो तो आप कोई भी कॉलेज आपको मिल सकता है, ठीक है। तो इसी के लिए हमने जो कोर्स लॉन्च कर, किया है, 15 तारीख से कोर्स स्टार्ट हो जाएगा। आप चाहे तो उसमें इनरोल कर सकते हो। देखो हम आपको ये करने में मदद करेंगे, इसमें आपको 95 से ऊपर मतलब 96, 97, 98 परसेंटाइल मिलाने में हम आपकी हेल्प करेंगे। तो एक सेकंड एक कंडीशन में बता रहा हूँ जिससे आपको अगर मैथ्स में एट टू टेन क्वेश्चन नहीं कर पाते हो तो सेकंड जो चीज़ है फिर भी आप कैसे इस टारगेट को अचीव कर सकते हो ये भी हम देखेंगे। तो देखो थोड़ा सा, अगर ये आप नहीं कर पाते हो, ये हर एक की बात, हर एक की बस की बात नहीं है एट टू टेन क्वेश्चन करना। तो इसके लिए सेकंड जो, अ, अपॉर्चुनिटी क्रिएट होती है ऐसे स्टूडेंट के लिए जिनका मैथ्स बहुत वीक है, तो ये सेकंड रिजल्ट में मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैथ्स के लिए कितना क्वेश्चन होना चाहिए, मैथ्स के लिए यहाँ पे कितना क्वेश्चन होना चाहिए, तो यहाँ से बस three to five question, three to five question मतलब 20 मार्क, ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम 20 मार्क मैथमेटिक्स में आपको आने चाहिए जेई पेपर में। वो कैसे लाना है ये जनरली मैं गाइडेंस दे देता हूँ स्टूडेंट को कि सर नहीं बनते हैं, एक भी क्वेश्चन नहीं बनता है तो क्या करना है, अगर 2-3 बना देते हो तो किसी तरीके से ये 20 मार्क तक पहुँचना चाहिए, ये मैं स्टूडेंट को बता देता हूँ। तो स्टूडेंट को लगता है कि सर मैथ्स नहीं होगा तो कुछ भी नहीं पॉसिबल है, ऐसा नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। ये भी मैं लास्ट ईयर के रिजल्ट से आपको मैं बता दूंगा। उसके बाद में ड्राइंग में, अब इस कंडीशन में ड्राइंग थोड़ा चेंज हो जाता है।
ड्राइंग में 95 की जगह पे आपको यहाँ पे 99 परसेंटाइल आपको चाहिए होता है। ड्राइंग में 99 परसेंटाइल चाहिए होता है। 99 परसेंटाइल स्टूडेंट को कब मिलता है फिर? जब स्टूडेंट अविनाश सर से जब एक्सेलेंट ये मार्क लेते हैं ड्राइंग में, तब जनरली स्टूडेंट को एज ए कंफर्टेबल, वो एग्ज़ाम के लिए कंफर्टेबल है ऐसा सर समझते हैं, और सर बोलते हैं कि ओके आप 99 परसेंटाइल के आसपास ड्राइंग में पहुंच जाओगे। अगर इस तरीके से आपने ड्रॉ किया है उसी तरीके से अगर एग्ज़ाम में आप ड्रॉ करते हो तो आप 99 के आसपास आराम से खींच जाओगे। उसके बाद बात करते हैं एप्टीट्यूड की। एप्टीट्यूड में क्या करना होता है, 99 परसेंटाइल चाहिए, कितना चाहिए? तो एप्टीट्यूड में generally 98 percentile more than enough होता है। 98 परसेंटाइल स्टूडेंट को मिलता कैसे है, कितने मार्क पे 98 परसेंटाइल मिलेगा? तो ये मिलेगा 47 क्वेश्चन पे। 47 क्वेश्चन पे आपको 98 परसेंटाइल मिलेगा। ये भी मेरे पास लास्ट ईयर का पेपर है। मेरा जो स्टूडेंट है उत्कर्ष यादव, ये SPA दिल्ली में है, उसका स्कोर ये था। और यहाँ पे ये जो सेकंड स्कोर है, यहाँ पे मेरे पास एक तेजस्विनी नाम की लड़की है, उसने ये स्कोर किया था। यहाँ पे एप्टीट्यूड में इसका और भी कम स्कोर था, उसका जो स्कोर था एक्चुअली वो 94 था एप्टीट्यूड में। पर मैं एक सेफ स्कोर 98 बता रहा हूँ कि बिल्कुल भी आप इजीली अचीव कर सकते हो 98, ऐसा ये है। अगर आप कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हो तो आप हमें कॉल कर सकते हो या फिर मैसेज कर सकते हो। मैंने कोर्स की पूरी डिटेल इस वीडियो के सामने दे दी है। तो फ़ी देखो, जो कोर्स की फ़ी रहती है ये दोनों अटेम्प्ट के लिए फ़ीस रहेगी, तो फ़ीस बहुत मिनिमम होती है। आप कहीं पे भी चेक करो, इन सारों फीस की टाइम्स में कम होती है। लाइक हमारी फ़ीस ये 5000 से भी नीचे है, दोनों अटेम्प्ट के लिए जो फ़ीस है वो 5000 से भी नीचे फ़ीस है। तो आप एक बार कॉल ज़रूर कर सकते हो, चेक ज़रूर कर सकते हो। आपको अगर रिज़ल्ट चाहिए इनके तो आप मुझे रिज़ल्ट भी आप मुझे पूछ सकते हो। देखो ये रिज़ल्ट है उत्कर्ष यादव का और ये रिज़ल्ट है तेजस्विनी का, ठीक है। ये दोनों स्टूडेंट थे, इनके रिजल्ट में थोड़ा सा डिस्कस कर रहा था कितना मार्क लगता है। तो प्लीज़ मिसगाइड मत होना, कोई बोलता है कि 17 क्वेश्चन करो, 20 क्वेश्चन करो, तो ये बात पूरी गलत है, ठीक है। तो आप इतने से भी आप अच्छे से SPA दिल्ली आप क्रैक कर सकते हो। तो ठीक है दोस्तों, मेरे ख्याल से कॉमन जो मिसकंसेप्शन है वो क्लियर हो गया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।